तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME TAK की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। आज की कहानी बीच में CRIME TAK फैमिली मेंबर में से कुछ ले मेल किया था, मैं थोड़ा कंफ्यूज था। मल्लिका साइनाइड की कहानी, और उस मैंने शायद एक मोहन cyanide किलर था उसकी कहानी सुनाई और भी कुछ सुनाई थी, तो मल्लिका को लेकर कंफ्यूज था। लेकिन दीपक ने मुझे बताया कि ये कहानी हमने नहीं सुनाई है, तो फिर उसके ऊपर रिसर्च किया और आपके सामने आज ये देश की पहली ऐसी सीरियल किलर है। महिला तो कई फांसी की सज़ा हुई, हालांकि फांसी अभी तक किसी को ही नहीं है, और कर्नाटक की खास तौर पर पहली महिला है जिसको अदालत ने सजाए मौत दी, और वो भी एक सीरियल किलर के तौर पर। इस कहानी की खासियत यह है कि इसके ऊपर जब अदालत ने सजाए मौत दी तो छह कत्ल के मामले इसके सर पर थे और उन छह कत्ल के सबूत जुटाए गए, जांच एजेंसियों ने, पुलिस ने, अदालत ने उसको माना। और मल्लिका साइनाइड, इसको हालांकि इसका असली नाम kempamma है, इसको फांसी की सजा दी। लेकिन कहते हैं कि ये जो छह कत्ल है ये तो सबूत पुलिस ने जो जुटाए जिसकी वजह से अदालत ने सजा दी, वरना मल्लिका साइनाइड या kempamma के हाथों इससे बहुत ज़्यादा औरतों के कत्ल हुए, लेकिन उन कत्ल के कोई सबूत और उसके साथ लिंक जुटा नहीं पाई। लेकिन कर्नाटक पुलिस का कहना है कि ये सिर्फ छः कत्ल नहीं, बल्कि उनके हिसाब से चलें तो शायद बीस से ज़्यादा कत्ल है जो मल्लिका साइनाइड ने किए, लेकिन अदालत में साबित सिर्फ छः कत्ल का हो पाया। उसके बाद फांसी की सज़ा दी गई। क्या हुआ आगे वो आपको आखिर में बताऊंगा। पहले इस कहानी पर आते हैं कि ये कहानी है क्या। कर्नाटक की ज़मीन से ये कहानी निकलती है। अपने देश में वैसे वो चाहे साउथ हो, नॉर्थ हो, ईस्ट हो, वेस्ट हो, पूरे देश में एक चीज़ आम है, हम तमाम लोग धर्म कर्म की तरफ बहुत रुझान रखते हैं और ख़ास तौर पर जब मुसीबत आती है, परेशानी आती है, दुख होता है, तकलीफ़ होती है, तो शायद हम भगवान अल्लाह को ज़्यादा याद करते हैं और अच्छे मौके पर, खुशी के मौके पर कम याद करते हैं। तो आमतौर पर हमारी इसी कमज़ोरी का बहुत सारे लोग फ़ायदा उठाते हैं। ऐसे बहुत सारे बाबा हैं जो आजकल आपको पता है जेल में भी बंद हैं, वो यहीं से हमारी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हैं। हमें कुछ चाहिए, एग्ज़ाम में पास होना है, बेटी के लिए अच्छा रिश्ता चाहिए, बच्चे नहीं हो रहे हैं, कोई बीमारी है दूर हो जाए, और भी ऐसी तमाम मन्नतें होती हैं जिसको लेके अलग-अलग लोग मंदिरों में, तीर्थ पे, मज़ारों पर, दरगाहों पर जाते हैं और फिर वादा भी करते हैं कि मन्नत पूरी होगी तो हम ये करेंगे, हम वो करेंगे।
ऐसे ही लोगों की इन कमजोरियों का हमारे देश में बहुत सारे लोग फ़ायदा उठाते हैं। लेकिन जिस तरीके से मल्लिका साइनाइड ने या फिर केम्पम्मा ने इसका फ़ायदा उठाया, उसकी दूसरी मिसाल मिलती नहीं है। असल में केम्पम्मा की कहानी शुरू होती है, एक आम महिला थी और कर्नाटक में कग्गालीपुरा एक जगह है, तो कग्गालीपुरा में ये रहती थी। बड़ी हुई तो इसकी शादी एक दर्जी से कर दी गई, एक गरीब परिवार की लड़की थी। शादी के बाद सब कुछ कुछ दिन तक ठीक ठाक चल रहा था। केम्पम्मा के तीन बच्चे हुए। पति दर्जी का काम कर रहा था केम्पम्मा को, लेकिन शादी के बाद और शादी से पहले ही एक ख्वाहिश थी और वो ये कि वो एक अच्छी ज़िंदगी जीना चाहती थी, जहां उसकी सारी आराम आसाइश की चीज़ें हों, पैसे हों, एक खुशहाल खुशगवार ज़िंदगी जहां सारी लग्जरी हो उसके पास, ये उसका सपना था। लेकिन बचपन में माँ बाप गरीब थे, वो सपना पूरा नहीं कर पाए। बड़ी हुई तो शादी हुई तो एक टेलर से, एक दर्जी से, उसकी भी अपनी एक सीमित तनख्वाह थी, सीमित पैसे थे जो कमाता था, उससे घर तो चल रहा था, लेकिन केम्पम्मा की ख्वाहिशें पूरी नहीं हो रही थी और ये चीज़ उसे बेचैन कर रही थी। इसी के बाद किसी तरह उसने अपने दर्जी पति को समझा बुझा कर एक वहाँ पे नया बिजनेस शुरू करने की बात की, चिटफंड की। छोटे छोटे जगहों पे ऐसी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ऐसी लॉटरी लगती है। केम्पम्मा की ख्वाहिशों के बारे में उसके पति को पता था। आखिरकार उसकी जिद के आगे वो झुक गया। उसने कहा ठीक है, तुम चिटफंड का एक धंधा शुरू कर लो। छोटे पैमाने पे उसने किया, लेकिन इत्तेफाक से वो जो पैसे लगाए, जो पूंजी लगाई, वो डूब गया और पैसे जो उसके पति ने सेविंग कर रखा था, जो जमा किया था घर चलाकर किसी तरह मजबूरी में बचाकर, वो सारे पैसे खत्म हो गए और केम्पम्मा की ये कोशिशें नाकाम हो गई। इसका पति पत्नी के रिश्ते में खटास आया। केम्पम्मा को लगा कि अपने पति के साथ उसकी ज़िंदगी ऐसे ही गुजर जाएगी गरीबी में। फिर उसने एक फैसला लिया, उसने कहा वो अपने पति को छोड़ देगी। तीन बच्चों की माँ केम्पम्मा इसके बाद अपने पति और बच्चों को छोड़कर वहां से निकल लेती है बैंगलोर की तरफ, क्योंकि उसे जो चीज़ें चाहिए थी, जो अमीरी चाहिए थी, उसे लगा कि बड़े शहर, वहां की चमक धमक वहीं मिलेगी। और ये पहुंच गई बैंगलोर। बैंगलोर जाने के बाद केम्पम्मा के जो गांव कग्गालीपुरा, उसके लोग, उसके पति, उसके बच्चे, उसके लिए बस वो एक कहानी रह जाती है। अब केम्पम्मा की कोई खबर उन तक नहीं है। केम्पम्मा भी शहर की भीड़ भाड़ में जाकर गुम हो गई। साल बीत जाते हैं, न वो अपने घर वालों की सुध लेती है, न गांव लौटती है, न गांव वाले न घर वाले उसकी कोई सुध लेते हैं।
धीरे धीरे वक्त बीतता जाता है। वहाँ जाने के बाद वो शुरू में कुछ घरों में मेड का काम करती है, फिर वहाँ मन नहीं लगता, फिर वो घर से घर बदलती जाती है। इसके बाद कुछ सुनार के दुकानों पर काम करती है, जो ज्वेलरी शॉप जिनकी होती थी, जौहरियों की दुकानें, वहाँ पे वो काम करना शुरू करती है। इस दौरान में कुछ ऐसे रिश्ते भी बनते हैं कि उन जौहरियों के घर पे भी पहुँच जाती काम करने के लिए। और तब पहली बार उसे सोने की चमक के अंदर अपने सपनों के पूरा होने की उम्मीदें नजर आती हैं। उन सोने की चमक को देखकर उसे लगता है कि अगर ये सोना, ये पैसे उसके हों तो उसकी ज़िंदगी बहुत आसान हो सकती है। और इसी लालच में वो पहला क्राइम करती है। एक सुनार के घर में वो काम कर रही थी, वहाँ से वो सोना चोरी करती है, लेकिन पकड़ी जाती है। घर वाले उसे पुलिस के हवाले कर देते हैं, पुलिस उसे अदालत में पेश करती है और इस चोरी के इल्ज़ाम में उसे छः महीने की सज़ा होती है। छः महीने वो जेल में रहती है और जेल में निकलने के बाद अब उसके ऊपर एक दाग लग गया था कि वो चोर है, जेल में रही है। बाहर आने के बाद अब काम भी आसानी से नहीं मिल रहा था। तब उसने एक नया प्लान बनाया और यहीं से केम्पम्मा की मल्लिका साइनाइड बनने की कहानी शुरू होती है। 1998 में उसने गाँव छोड़ा था और 98 के आखिर आते आते और 99 की शुरुआत में जब वो जेल से लौटी तो इधर उधर भटकती रही। कुछ रात उसने मंदिर की सीढ़ियों पे भी काटे, कई धर्मशालाओं में गुजारे। महिला थी, लोग उसको पनाह भी दे देते थे। इसके बाद जब वो मंदिर पहुँचती तो वहाँ औरतों को देखती किस तरह से कौन कौन कैसी कैसी मन्नत लेकर मंदिरों के चक्कर काट रहे हैं। और वहीं उसके दिमाग में एक आइडिया है। उसने कुछ मंदिरों में रहना शुरू किया और रहने के बाद उसने ये ऑब्जर्व करना शुरू किया कि ये औरतें जो आती हैं ये किस लगन से आती हैं, क्या मांगती हैं, क्या मानती हैं, मन्नत पूरी होने पर क्या उसे वाकई पूरा करती हैं। ये सारी चीज़ें उसने बहुत बारीकी से देखना शुरू किया और इसके बाद फिर उसने फैसला किया कि वो उन औरतों को अपना निशाना बनाएगी जो बेबस हैं, मजबूर हैं, अकेली हैं, परेशान हैं और अपनी मन्नतों को पूरा करने के लिए मंदिरों के चक्कर काट रही हैं, क्योंकि उसकी नज़र में ये सबसे आसान शिकार थी। और इसी के बाद 19 अक्टूबर 1999, 19 अक्टूबर 1999 में kempamma ने पहला कत्ल किया और यह कत्ल किया बेंगलोर के करीब होसकोटे एक जगह है वहां पर। 30 साल की ममता राजन थी जो मंदिर में मन्नत मांगने के लिए आई थी और उसे बच्चा चाहिए था। ममता राजन को शादी हो गए थे, कई साल हो गए थे, बच्चा हो नहीं रहा था, तो वो मन्नत मांगने के लिए आई। ये बात kempamma को मालूम थी क्योंकि वो मंदिर में थी और उसके बाद वो लगातार नजर रख रही थी। जब उसने पता कर लिया कि ये क्यों आ रही है, तब उसने कहा कि तुम्हारी मुराद पूरी होगी, मैं तुम्हारे लिए खास पूजा करूंगी। अच्छा, चूंकि वो मंदिर में उसने रहना शुरू कर दिया था खास तौर पर इसी मिशन को पूरा करने के लिए, तो उसने कहा लेकिन इसके लिए स्पेशल पूजा करनी पड़ेगी और उस पूजा के लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स है, कुछ ज़रूरत की चीज़ें हैं। तो उसने पूछा क्या है? उसने कहा कि तुम सज धज कर आओगी, महंगी और नई साड़ी पहनोगी जो तुम्हारे पास है, और तुम्हारे पास जितने जेवर हैं वो पहन कर आओगी, और उसके बाद हम स्पेशल पूजा शुरू करेंगे, जिसके बाद तुम्हारी मुराद पूरी होगी, तुम माँ बनोगी। ममता राजन माँ बनने के लिए बेकरार थी। मंदिर में एक महिला मिल रही है, वो लगा कि ये कोई भगवान का रूप है, उसे बच्चा चाहिए था, वो उसकी बातों में आ गई। इसके बाद 19 अक्टूबर 1999 को वो उसी हिसाब से बंठन कराई, सारे जेवर पहन कर आई, कुछ मंत्रोच्चार बाकी चीज़ें दिखावे के लिए किया kempamma ने, और उसके बाद एक लोटा में उसने पानी था और उस पानी में उसने cyanide मिलाया, पोटेशियम cyanide, और कहा कि ये पी लो। वो पी ली। पीने के बाद उसकी मौत हो गई। उसके बाद, और ये सब कुछ उसने मंदिर के एक अहाते में, कोने में, जहां सन्नाटा था, कोई था नहीं, क्योंकि ये पहले कहा था कि पूजा एकांत में होगा। उसके बाद उसके सारे जेवर उतारे, जो पैसे थे वो लिए और वहां से निकल गई। ये पहला कत्ल था। इसके बाद अगले कुछ दिनों में उसने 5 और औरतों को ठीक इसी तरीके से मारा। 10 अक्टूबर और दिसंबर 18 के बीच में ये उसने सारे 6 कत्ल किए जो शुरुआत के थे। जो उसने दूसरा कत्ल किया उसका नाम था एलिजाबेथ। ये 52 साल की थी और सतानूर से आई थी। एलिजाबेथ अपनी एक पोती को तलाश रही थी। उसकी पोती थी 3-4 साल की और घर से गायब हो गई। पुलिस में रिपोर्ट लिखाई, पोती का कुछ पता नहीं चला। काफ़ी कोशिशें की, महीने बीत गए, लेकिन एलिजाबेथ की पोती नहीं मिली और पोती से वो बहुत प्यार करती थी। आखिर में किसी ने कहा कि तुम जाओ भगवान के दर पर जाओ, भगवान तुम्हारी मन्नत पूरी करेंगे। तो ये एक मंदिर में पहुंचती है वहाँ केम्पम्मा टकराती है और केम्पम्मा वही चीज़ें इसके साथ कहती है जो इससे पहले ममता राजन के साथ कहा था। उसने कहा ख़ास पूजा करेंगे तुम्हारी पोती मिल जाएगी। उसके बाद उसे भी साड़ी पहनाकर जेवर के साथ बुलाया एकांत में और पूजा के नाम पर लोटा में उसे भी एक पानी दिया पीने के लिए और उस पानी में पोटेशियम cyanide था। एलिजाबेथ की भी डेथ हो गई। इसके बाद जो तीसरी विक्टिम थी केम्पम्मा की, उसका नाम था यशोधर्मा। ये साठ साल की थी और इसको सिद्ध गंगा मठ, ये कातिया संदर के आसपास है, वहाँ पे मारा। यशोधम्मा जो थी ये भी एक मन्नत मांगने के लिए आई थी कि इसके बेटे की शादी हो जाए और बेटे की शादी नहीं हुई थी, तो उसके लिए ये आई, वहाँ टकराई फिर से केम्पम्मा और वही तरीका अपनाया, ख़ास पूजा के नाम पर उसे पोटेशियम cyanide पानी में मिला कर दिया, मौत हो गई, उसके सारे जेवर लिए और निकल गई। चौथी विक्टिम थी इसकी मुनियम्मा, इस इनकी उम्र थी साठ साल और मुनियम्मा जो है अस्थमा की रोगी थी। तो ये अस्थमा दूर हो जाए, ये बीमारी ख़त्म हो जाए, इसके लिए वो लगातार इधर से उधर मंदिरों के चक्कर काट रही थी। आखिरकार एक मंदिर में बेंगलोर के करीब पहुंची और वहाँ पे फिर केम्पम्मा टकराई और उसने कहा कि एक ख़ास पूजा करनी है, इस पूजा के बाद तुम्हारी अस्थमा ठीक हो जाएगा। और वैसे ही साड़ी और जेवर के साथ बुलाया, उसे भी पानी पिलाया, उसकी भी मौत हुई, जेवर लूटे और चली गई। पांचवी विक्टिम इसकी बनी पिलामा, इनकी भी उम्र साठ साल थी और इनको व्यादानाथपुरा के पास एक मंदिर के करीब मारा। इनकी भी कुछ परेशानी थी और उस परेशानी को लेकर मंदिरों के चक्कर काट रही थी, भगवान से उम्मीद थी, लेकिन इंसान जो है वो भगवान को धोखा देते हुए कि तुम्हारी सारी चीज़ें पूरी हो जाएगी, भगवान के नाम पे एक तरह से वो डील कर रही थी और केम्पम्मा के जाल में ये भी फंसी और फिर इनको भी उसी तरह से मारा। जो छठी विक्टिम थी केम्पम्मा की, उसका नाम था नागावेनी। ये तीस साल की एक महिला थी और ये भी माँ नहीं बन पा रही थी और शादी के करीब सात साल हो गए थे। तो सात साल तक शादी नहीं के बाद बच्चे नहीं हो रहे थे और उनको एक बेटा चाहिए था और इसीलिए ये मंदिर के चक्कर काट रही थी। और फिर वहाँ पे भी केम्पम्मा मिली और केम्पम्मा ने कहा कि तुम ज़रूर माँ बनोगी, तुम्हारे लिए ख़ास पूजा होगी और उस पूजा के नाम पर उसे वैसी बुलाया और फिर उसे पानी पिलाया, उसको मार डाला।
ये छह कत्ल, छह के छह cyanide के ज़रिए। लेकिन कमाल ये था कि अलग अलग मौत हो रही थी और पुलिस तक ये बात पहुँच नहीं रही थी। उसकी एक वजह ये थी जो अक्सर कई क्राइम में होता है कि इन मौत की कड़ियों को एक साथ जोड़कर नहीं देखा गया। अगर एक लाश बेंगलोर के आउटर साइड में मिला और दूसरा ईस्ट साइड में मिला, तीसरा थोड़ा और दूर मिला, तो अलग अलग जुरिस्डिक्शन अलग अलग थाने का केस मानकर पुलिस वहीं पे उस केस को क्लोज कर देती है। चूँकि ये तमाम गरीब लोग थे, बहुत अच्छे फैमिली और उसमें से नहीं थे कि कुछ मीडिया में भी सुर्खियाँ बटोर सके, जो अक्सर होता है। तो ये सारे कत्ल गुमशुदा रहे और इनको तार जोड़कर देखा नहीं गया, वरना अगर सिर्फ़ बेंगलोर के आसपास छः कत्ल और छः के छः पोटेशियम cyanide से, तो कहीं ना कहीं सिमिलरिटी इसमें फ़ौरन कान खड़े होने चाहिए और उसी हिसाब से जाँच होनी चाहिए। लेकिन पुलिस में तालमेल ही नहीं था। एक दूसरे जो डिस्ट्रिक्ट थे या थाने थे, उनमें से कोई आपस में एक दूसरे से कुछ बात ही नहीं कर रहा था। यहाँ तक तो ठीक था। इसके बाद एक 2006 बीच में कई और कत्ल हुए, अब उसका रिकॉर्ड नहीं। ये तो वो हैं जिनके कुछ रिकॉर्ड आए। 2006 में एक महिला थी कोलार डिस्ट्रिक्ट में, रेणुका। रेणुका के बारे में यह है कि रेणुका का भी कत्ल केम्पम्मा ने किया था और रेणुका के जो पति था वो दुबई में नौकरी कर रहा था। रेणुका मंदिर आती थी, वहीं केम्पम्मा के साथ उसकी दोस्ती हो गई। उसने बताया कि उसे कुछ कुछ परेशानी है, उसने कहा सब ठीक हो जाएगा। और फिर एक रोज रेणुका अचानक गायब हो जाती है और फिर कभी घर नहीं लौटती। काफ़ी उसे ढूंढा जाता है, उसके पति को खबर की जाती है, पति हिंदुस्तान आता है, वापस आकर पुलिस में रिपोर्ट लिखाता है। फिर वो अपने लेवल पे इन्वेस्टिगेट करता है तो पता चलता है कि एक महिला है जिसके साथ वो आखिरी बार लगातार देखी जाती थी, उससे करीबी हो गई थी और वो केम्पम्मा थी। तो उसका पति फिर उसका हुलिया और ये लेकर पुलिस के पास जाता है, शिकायत करता है कि मेरी पत्नी को जो है इसी ने मारा है। लेकिन पुलिस उस वक्त उस केस को सुलझा ही नहीं पाती है और केम्पम्मा आज़ाद रहती है। मामला आता जाता रहता है। बेंगलोर के अब बाहर से भी कई महिलाओं की लाश मिलती है, बहुत सारे तो ऐसी लाश मिली जिसका पुलिस ने पोस्टमार्टम भी नहीं कराया, वरना पोटेशियम cyanide वाला कनेक्शन जुड़ जाता। और धीरे धीरे ऐसी कई लाशें मिली जो बेंगलोर पुलिस और कर्नाटक पुलिस के हिसाब से जो संदिग्ध थी। लेकिन फिर बात वही है कि सुनसान जगह पे कहीं झाड़ियों पे कहीं कुछ तो कुछ लावारिस समझकर ही लाशों को जला दिया गया, पोस्टमार्टम भी नहीं हुआ। कुछ गरीब लोग थे जिनकी लाश की आइडेंटिफिकेशन भी हुई तो उसकी जांच नहीं हुई, तो वो कड़ियाँ नहीं जुड़ी और ये सारी चीज़ें चलती रही। इसी दौरान में 2008 में 31 दिसंबर 2008 इस मामले में जो लास्ट वाली थी महिला रेणुका, उसकी रिपोर्ट लिखी गई थी और केम्पम्मा की थोड़ी सी हुलिया हुलिया भी बताया गया था। तो एक मुखबिर बताता है कि उस हुलिया से मिलती हुई एक महिला एक बस स्टॉप पे खड़ी है। इकतीस दिसंबर 2008 की बात है। पुलिस थोड़ी यहाँ हरकत में आती है, बस स्टॉप पर पहुंचती है, एक औरत को उठाती है, उसके पास पोटली और बैग था। जब तलाशी लेती है पुलिस तो हैरान रह जाती है, उसके बैग में बहुत सारे ज्वेलरी थे, सोने के, चांदी के। अब हुलिये से देख के लगा कि इस महिला के पास इतनी सारी, इतनी, क्योंकि लाखों रुपए की वो ज्वेलरी है, ये कहाँ से आई? तो उससे पूछताछ करती है, पहले वो ऐसी कहती है कि ये हमारा इधर उधर का है, घर का है, परेशान है। लेकिन फिर ले जाकर पुलिस जब उससे सख्ती से पूछताछ करती है तब वो बताती है कि मेरा नाम केम्पम्मा है और मैं औरतों को मारकर उनके गहने लूट लेती हूँ। फिर उसने एक एक कर सारे कत्ल की कहानी सुनानी शुरू की और पुलिस वालों के पैरों तले ज़मीन खिसक गई कि औरत किस तरीके से लगातार कत्ल कर रही है और पूरी कर्नाटक और बेंगलोर पुलिस को भनक तक नहीं है। इसी के बाद फिर उन सारे केस के पुराने पन्नों को जब पलटा गया तो कुछ के जो पोस्टमार्टम हुए उसमें पोटेशियम cyanide की बात आई, फिर सिमिलरिटी आई, फिर उन सारी महिलाओं के कनेक्शन को जोड़ा गया तो देखा गया कि ये सभी कहीं ना कहीं इनका कनेक्शन मंदिर से है, ये सभी परेशान थी और इनका फायदा उठाया केम्पम्मा ने। उसने बताया कि उसका मकसद सिर्फ यह कत्ल करने का और कुछ नहीं था, पैसे थे, लूट थी। तो पुलिस वाले ने पूछा भी कि तुम वैसे भी लूट सकती थी, तुम पानी की में पोटेशियम cyanide डालने की बजाय बेहोशी की दवा डालकर भी तुम भाग सकती थी। बोली नहीं, उसमें खतरा था। यहाँ पे ये था कि एक बार पोटेशियम cyanide दे दिया और ये जब जौहरी के यहाँ काम करती थी कुछ दिनों के लिए, जब बैंगलोर आई थी, तब उसे पता चला था कि कुछ जहर ऐसे हैं जिनका इस्तेमाल जेवर बनाने और उसमें होता है, और पोटेशियम cyanide के बारे में उसे वहाँ से जानकारी मिली थी। तो उसे लग गया था कि ये बहुत ही कारगर जहर है और बचने की गुंजाइश नहीं है। और इसी के बाद उसने लोगों को लूटने के लिए, ख़ासतौर पे एक अकेली महिला जो परेशान है, मंदिरों के चक्कर काट रही है, उसको सिर्फ एक उम्मीद ही दिलानी है कि देखो तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा, भगवान सुन लेंगे, तो ये उसके लिए सबसे आसान टारगेट था। और इसी के बाद उसने ये प्लान बनाया और एक एक कर उसने कत्ल करने शुरू किए। जब उसकी कहानी सुनी, उसके बाद पुलिस ने कड़ियाँ जोड़ी तो छः कत्ल के मामले जुड़ गए, जिसके सबूत भी मिले। कुछ लोगों ने आई विटनेस से देखा था जो मरे उनके साथ, और उनमें से कुछ के गहने भी मिले फिर जो वो बेच नहीं पाई। कुछ उसने बताया कि जाकर जो जहाँ जहाँ बेचे वहाँ वहाँ उन जौहरियों के पास पुलिस पहुंची तो वहाँ से भी कुछ मिले, तो उससे भी वो लिंक जुड़ा। और इसी के बाद 2010 में केम्पम्मा, जो जब तक उसको बेंगलोर पुलिस ने cyanide mallika का नाम दे दिया था, निकनेम, तो केम्पम्मा उर्फ cyanide mallika को 2010 में एक अदालत ने जो मुनियम्मा थी उसके कत्ल के लिए फांसी की सजा सुनाई। पहला फैसला उसी का आया था। 2012 में नागावेनी, जो एक और इस छह में से जिसने मारा था, उसके कत्ल का सारा पुख्ता सबूत मिला। इस दूसरे कत्ल के लिए भी उसे फांसी की सजा सुनाई। कर्नाटक के इतिहास में यह पहली बार था जब किसी सीरियल किलर या किसी महिला को फांसी की सजा सुनाई गई थी। इसके बाद बाकी केस के फैसले आते रहे और उसको फांसी की सजा सुनाई गई, एक एक कर सारी चीजों में। लेकिन फिर बाद में यह मामला हाईकोर्ट में गया और कोर्ट ने यह कहा कि पूरे केस में और जो छह मर्डर हैं उनमें सरकमस्टेंशियल एविडेंस तो बहुत है, लेकिन पुख्ता सबूत ऐसा कोई नहीं है जिससे कम से कम इसको रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस मानकर फांसी की सजा सुनाई जाए। और इसी के बाद फिर कोर्ट ने केम्पम्मा की मौत की सजा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। उम्र कैद मतलब जब तक कि वो जिंदा है, टिल डेथ। उसके बाद केम्पम्मा को जेल भेज दिया गया। बेंगलोर के जेल में रही केम्पम्मा। 2010 से लगातार, मतलब ये 2008 में पकड़ी गई थी, 9 साल बीत गए। 2017 में केम्पम्मा यानी मल्लिका, cyanide mallika फिर से एक बार सुर्खियों में आती है। आपको याद होगा जयललिता की एक दोस्त हुआ करती है शशिकला, तमिलनाडु में, और उनके ऊपर कुछ करप्शन और बाकी चीज़ों के चार्जेस थे, जिसके बाद उन्हें अदालत ने जेल भेजा। लेकिन फिर ये भी था कि तमिलनाडु के जेल में रहेंगी तो उनको सारी सुविधाएं मिलेंगी, तो इसलिए किसी दूसरे स्टेट में भेजा जाए। तो शशिकला को वहाँ की हाई कोर्ट ने तमिलनाडु के बैंगलोर कर्नाटक में भेज दिया कि आप वहाँ के जेल में रहेंगे। और इत्तेफाक से शशिकला जिस जेल में पहुंची उसी जेल में केम्पम्मा बंद थी पिछले 9 साल से। कहते हैं कि जब शशिकला वहां पहुंची तो केम्पम्मा बहुत खुश हुई। शशिकला को खाना खाने में कोई लाइन में ना लगना पड़े, कोई तकलीफ ना हो। केम्पम्मा बार बार उसके करीब जाती, उसके लिए खाना लाती, वो लाइन में ना खड़ा करे उससे पहले वो जाके उसकी सेवा करती। बीच में एक फिर खबर आई कि शायद केम्पम्मा शशिकला को मारना चाहती है और इसीलिए वो उसके करीब जा रही है। जब यह खबर आई तो शशिकला की सिक्योरिटी को देखते हुए केम्पम्मा को उस जेल से दूसरे जेल में ट्रांसफ़र कर दिया गया। हालांकि केम्पम्मा ने यह कहा कि वो शशिकला को मारना नहीं चाहती क्योंकि वो उसकी रिस्पेक्ट करती है और बहुत मानती है, बस वो उसके करीब रहना चाहती थी और वो बहुत बड़ी हस्ती हैं, इसलिए वो उनकी सेवा करना चाहती थी। लेकिन रिपोर्ट ऐसी थी कि शशिकला की शायद जान को खतरा हो सकता है मल्लिका cyanide से, इसलिए उसे दूसरी जेल में शिफ्ट कर दिया गया। तो अभी भी वो जेल में है।
शायद फांसी की सज़ा और फांसी हो भी चुकी होती, लेकिन ऊपरी अदालत ने उसकी फांसी की सज़ा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। अब जितनी भी उम्र है इस मल्लिका साइनाइड या केम्पम्मा की, वो जेल में ही कटेगी जब तक कि वो जिंदा है। तो आज कहानी में इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ, लेकिन आज बड़ा ख़ास दिन भी है। टू थाउजेंड इलेवन में जो हमने वर्ल्ड कप जीता था, शायद वो आज ही की तारीख थी। तो धोनी की कप्तानी में दूसरी बार मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में श्रीलंका को फाइनल में हराया था। जीत का छक्का धोनी ने लगाया था। गंभीर ने अच्छी इनिंग खेली थी, धोनी ने खुद अच्छी इनिंग खेली थी। तो ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह मतलब आज एक दस साल हो गए। तो उस वर्ल्ड कप को जीते हुए हमें दूसरी बार, पहला 83 में तो जीते ही थे कपिल देव जब कैप्टन थे, लॉर्ड्स के मैदान पर वेस्ट इंडीज़ को हराया था। 183 पर वेस्ट इंडीज़ ने हमें ऑल आउट किया, लेकिन हम उनको उससे भी कम पर आउट कर चुके थे। तो ये एक यादगार दिन है। तो कहानी में आज इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.